एक करोड से जाधा पैसे लेके उन्हों अपॉट्मेंट लिये तो आगे आने वोले दिनों में स्टूडेंट्स इनसे क्या सीख पाएंगे स्टूडेंट्स को ना इंसाफ दिला रहे हैं सभी को पकड़ना चाहिए इन्वस्ट्रिकेशन जीतना तेज हो सकता है उतना तेज से होना चाहिए यूविस्टि के जो वीसी है उन्हों डिरेक्ट ले करॉट्शंज के अंदर इन्वाल होए है सबी स्कैम में सबी स्टुडेंस ही सफ़र हो रहे जितना अनेंप्लाइमेंट है जितना यह क्राइस से उसकी वज़े से यह करेप्शन का इतना बहुत बड़ा महा लुटा रहे आँज भी तना रहे जितना इतना अन्यद्ग के जितना यह जोटा इन रहे हो अए तनिके माड़ तनिके माड़ तनिके माड़ आज देश भर में हम लोग को सुन्ने में आरा है कि जितने भी competitive exams है जितने भी service sectors है सभी sectors में आज scams हम लोग नजर देख रहें especially जो assistant professors की जो post है उसमें भी scam कर रहें धारवाड में जो register पकड़े गया है यह इतना पूरा देखने को हम लोग उनको मिल रहा है जो education सभी university की दोरान सभी colleges को एक district को यह लोग circulate करते वोई register अगर corrections में involved है तो सभी colleges को सभी students को कैसे यह लोग अच्छा education दे पाएंगे they all are correct and they are giving education to us तो वोग कैसे education दे पाएंगे और paper में भी कहने को आया रहा है टीवी में भी कहने को सुनने को आ रहा है कि इसमें सिर्फ एक ही university नहीं सभी university के कुछ लोग भी शामिल है बुलके हमारी ideas का मांगे जितने भी culprates है जितने भी लोग क्योंकि पोस्ट के लिए जितने भी लोग पढ़ते है प्रिपेर करते है बहुत लोग गरीब के बच्चे होते हैं वो लोग उन लोग को जो शिक्षन देना रहता है अगर वो लोग 30,000 40,000 corruption दे के assistant professor का job लिए तो वो लो लोग उपर से नीचे तक corruption में involved है सभी को पकड़ना चाहिए इन्वेस्टिकेशन जितना जल्दी तेज हो सकता है हमारी जो government है state government उसको प्रेजराइज करना चाहिए CBI की investigation जाधा करना चाहिए तेज करना चाहिए और जो culprates है उन लोग को जल से जल सजा देना चाहिए बुलके मैं request करूंगी और उसको छोड़के भी बहुत सारे सबी लोगों को अरेस्ट करना चाहिए और बच्चों को न्याय दिना लना चाहिए बुलके हम यह आई डियसो students organization की तरफ से अपील करूंगी सबी को मालूम है recently एक incident बाहर आ चुका है और एक बहुत बड़ा corruption हमारे करनाट का states के अंदर खुलास हो चुका है वो यह है कि करनाट का धारवाड करनाट का जो असिस्टन प्रोफेसर जो appointment होता है इसके अंदर बहुत बड़े पाइमाने पेस क्याम होआ है इसके खिलाव आज हम आल इंडिया डिमोक्राटिक स्टूरेंस और नेशन के जरिये हम इसके खिलाव आवाज जारे अगर एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर है ऐसा हो तो जो प्रोफेसर बन रहे एसिस्टन प्रोफेसर बन रहे उन्हों है अगर 70 लाक 80 लाक वैसे अगर पूरे के पूरे करप्शन चलता रहा तो पॉलिटी एजुकेशन को पोता हम उम्मीद ही नहीं कर सकते तो इसके खिलाव हमार आवाज हम उठा रहे है एक तरफ से और दूसरी तरफ से हम मांग कर रहे है कि यह पूरे के पूरे बहुत बढ़े स्क्याम के अंदर जो क बड़े पाइमाने पे जो बहुत बड़े बड़े जो हस्तिया आए उनका भी आना बहुत जरूरे है उनका भी नाम आना बहुत जरूरे है इसके लिए हम गवर्मेंट से यह मांग करते है कि इमिडेटले सक्षे सक्त कारवाई करके जो भी इसके अंदर जो रिजनेबल पर उनिएड शुटल के बिन अनिए उनिए शुरत कजान शाहिं गूप एंटिटिए अल-करीम वर्डिंग मॉल एजबाई अर्किन मॉल और्प्स इंटनाशनल स्कूल